नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका यूपी एक्सप्रेस न्यूज चैनल पे। मैं हूं सारिका सक्सेना और कार्यक्रम आप देख रहे हैं जानिए अपना राशिफल। शुरुआत करते हैं आज के वैदिक पंचांग से। आज है दिनांक 26 मार्च 2023, दिन रविवार, विक्रम संवत 2080, शक संवत 1945, अयन उत्तरायण, बसंत ऋतु, चैत्र मास, शुक्ल पक्ष, पंचमी तिथि है जो शाम को चार बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगी और उसके बाद लग जाएगी षष्ठी तिथि। नक्षत्र है कृतिका जो दोपहर दो बजकर एक मिनट तक रहेगा और उसके पश्चात लग जाएगा रोहिणी नक्षत्र। योग प्रीति योग है जो रात को ग्यारह बजकर तैतीस मिनट तक रहेगा और उसके पश्चात लग जाएगा आयुष्मान योग। राहु काल जो आज का है वो शाम को पांच बजकर बीस मिनट से शाम को छह बजकर इक्यावन मिनट तक रहेगा। आज है स्कंद षष्ठी, यानी जो लोग व्रत रखते हैं वो स्कंद षष्ठी का वो आज होगा। अब बात करते हैं नवरात्र की। स्कंद माता की पूजा से मिलती है शांति व सुख। नवरात्र के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है। स्कंद माता भक्तों को सुख शांति प्रदान करती है। देवासुर संग्राम के सेनापति भगवान शंकर भगवान स्कंद की माता होने के कारण माँ दुर्गा के पांचवें स्वरूप को स्कंद माता का नाम से जानते हैं और ये हमें सिखाती है कि जीवन में स्वयं ही अच्छे बुरे के बीच में एक देवासुर संग्राम है और हम स्वयं इसके सेनापति हैं। हम सैन्य संचालन की हमें शक्ति मिलती रहे, इसलिए स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में अवस्थित होना चाहिए जिससे कि ध्यान वृत्ति एकाग्र हो सके। ये शक्ति परम शांति का सुख अनुभव करती है। अब बात करते हैं उनकी जिनका है आज जन्मदिन। तो सबसे पहले उनको हार्दिक शुभकामनाएं हमारे चैनल की तरफ से और हमारी तरफ से। आज है 26 तारीख और 26 तारीख को जो व्यक्ति जन्मते हैं वो धीर, गंभीर, परोपकारी, कर्मठ होते हैं और इनका मूलांक होता है 8 और ये ग्रह सूर्य पत्र शनि से संचालित होता है। आप भौतिकतावादी हैं, आप में अद्भुत शक्तियों के मालिक हैं। आप अपने जीवन में कुछ भी करते हैं उनका एक मतलब होता है। आपकी वाणी कठोर और स्वर उग्र होता है। आपके मन में था पाना मुश्किल है। आपकी सफलता अत्यंत संघर्ष के बाद हासिल होती है। कई बार आपके कार्यों का श्रेय दूसरे लोग ले जाते हैं। अब बात करते हैं आज के दिन जो जन्मे हैं उनके लिए है क्या शुभ दिनांक। तो आज है आठ सत्रह छब्बीस, उनके लिए शुभ दिनांक है। शुभ अंक है आठ सत्रह छब्बीस पैंतीस चौवालीस। शुभ वर्ष है दो हजार चौबीस और दो हजार बयालीस। इष्ट देव है हनुमान जी और शनि देवता। शुभ रंग है काला, गहरा नीला, जामुनी। अब कैसा रहेगा ये वर्ष जो लोग आज जन्मे हैं उनके लिए? तो व्यापार व्यवसाय की स्थिति उत्तम रहेगी। नौकरी पेशा व्यक्ति प्रगति पाएंगे। सभी कार्यों में सफलता मिलेगी। जो अभी तक बाधित रहे वो भी सफल होंगे। बेरोजगार प्रयास करेंगे तो रोजगार पाने में सफल होंगे। राजनीतिक व्यक्ति भी समय का सदुपयोग कर लाभान्वित होंगे। शत्रु वर्ग प्रभावहीन होंगे। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये वर्ष आपके लिए अनुकूल रहेगा। अब बात करते हैं आज के दैनिक राशिफल और शुरुआत करेंगे हम मेष राशि से। आज का दिन मेष राशि वाले जातकों के लिए धन्य धान में वृद्धि लेकर आएगा। पारिवारिक मामलों में घर से बाहर ना जाने दें, नहीं तो समस्या हो सकती है। मित्रों के साथ किसी मनोरंजन के कार्यक्रम में आप शामिल होंगे और किसी बहुत बड़े निवेश अगर आप कर रहे हैं तो उसमें आपको सोच विचार कर कार्य करना होगा। भाई बहन से आज आपकी बहसबाजी हो सकती है जिसमें आपको उसमें पड़ने से बचना होगा।
और जीवन साथी को आप लॉन्ग ड्राइव पे ले जा सकते हैं। बात करते हैं हम अपनी अगली राशि की यानी वृष राशि की। तो आज का दिन मिला जुला रहेगा। व्यवसाय में आपकी रुकी योजनाओं को गति मिलेगी, जिससे अच्छा लाभ मिलने की आपको पूरी उम्मीद है। धन का कुछ हिस्सा आज आप पूर्ण दान पुण्य में लगाएंगे, जिससे सुख समृद्धि बढ़ेगी, लेकिन कोई भी निर्णय लेने से पहले सोच विचार करना आवश्यक है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो आज का दिन आलस से भरा रहेगा। कार्य क्षेत्र में करीबियों का भरोसा जीतने में आप कामयाब रहेंगे, लेकिन आपके खर्चे बढ़ेंगे और आज आपके लिए समस्या बन सकते हैं। धन का कुछ हिस्सा आपको भविष्य के लिए अवश्य संचय करके रखना चाहिए। बिजनेस कर रहे लोगों को अच्छा मुनाफा मिलेगा और उनकी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहेगा, लेकिन आप दिखावे के चक्कर में बिल्कुल ना जाएं। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन एक नई उपलब्धि लेकर आएगा और बहुमुखी प्रतिभा का आपका प्रदर्शन रहेगा। आज आपके अंदर कोई छिपी हुई कला बाहर निकलेगी। किसी महत्वपूर्ण बात को परिवार के किसी सदस्य से साझा बिल्कुल मत करिए और एक लक्ष्य बनाकर फोकस करिए तो आपके लिए बेहतर होगा। आपके आज कुछ काम लटक सकते हैं। संतान की संगति पर आपको ध्यान होना पड़ेगा, नहीं तो आपकी संतान किसी गलत संगति पे जा सकती है। बात करेंगे सिंह राशि की। तो आज का दिन सिंह राशि वाले जातकों के लिए उन्नति दिलाने वाला रहेगा। अगर आप किसी प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा में हैं, तो आज आप आगे बढ़ेंगे और आज आप अपने से ज्यादा दूसरों के कामों में ध्यान लगाएंगे। कुछ काम आपके लिए समस्या लेकर आ सकते हैं। संपत्ति संबंधित विवाद में आपको चुप रहना ही बेहतर होगा। किसी संपत्ति संबंधी मामले में आपको जीत भी मिलती दिख रही है। पद व प्रतिष्ठा मिलने से आज आपको खुशी होगी और किसी से भी कोई कड़वी बात मत कहें आज आप, और धार्मिक कार्यों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। बात करेंगे कन्या राशि की। तो उनके लिए आज का दिन लेन देन के मामले में अच्छा रहेगा। अध्यात्म के प्रति रुचि बढ़ेगी। आय और व्यय में तालमेल बना के रखें तो आपके लिए बेहतर होगा। वरिष्ठ सदस्यों का आप पूरा मान सम्मान करेंगे, जिससे वो प्रसन्न रहेंगे। यात्रा पर जाते समय परिवार के सदस्यों से पूछताछ करके जाएं तो आपके लिए बेहतर होगा। आपको किसी मन की इच्छा पूर्ति होने से आपकी खुशी होगी और किसी कार्य में आप बाधा नहीं बनेंगे। बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन मिश्रित रूप से फलदायक रहेगा। कुछ महत्वपूर्ण चर्चाओं में आपको शामिल होने का मौका मिलेगा और आज आप किसी दूर रहे परिजन से आपको निराशाजनक सूचना भी प्राप्त हो सकती है। किसी कामों में नीति नियम पर पूरा ध्यान दें, नहीं तो समस्या हो सकती है। और बातचीत करते समय अपनी वाणी में मधुरता को बनाए रखें। आज आप अति उत्साहित होकर किसी भी कार्य को करने से बचना होगा और किसी पुरा, आपकी किसी पुरानी गलती से, पुराने रोग से आज आप पर्दा उठ सकता है। बात करेंगे अगर वृश्चिक राशि की, तो आज का दिन उत्तम रूप से फलदायक रहने वाला है। स्थायित्व की भावना को बल मिलेगा। आप अपने निर्णय की क्षमता को पूरा लाभ उठाएंगे। मित्रों के साथ संबंधों में घनिष्ठता बढ़ेगी और किसी पुरानी गलती से आपको सबक लेना होगा। संतान पक्ष की ओर से आपको कोई खुशखबरी सुनने को मिल सकती है। औद्योगिक मामलों में सक्रियता आएगी और किसी से किए हुए वादे और वचन को आप समय रहते निभाएंगे। बात करेंगे अगर हम धनु राशि की, तो आज का दिन आपके लिए बहुत सूझबूझ दिखाकर आगे बढ़ने के लिए रहेगा और आगे मेहनत और लगन से कार्य करके अधिकारियों को आप परेशान करेंगे। स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहना होगा। यदि आपका कोई पुराना रोग था तो फिर से उभर सकता है।
किसी काम में नीति नियमों पर पूरा ध्यान दें। व्यवसाय कर रहे लोगों के लिए दिन थोड़ा कमजोर साबित होगा। बात करेंगे अगर मकर राशि की तो आज का दिन बिजनेस कर रहे लोगों के लिए अच्छा रहेगा। दीर्घकालीन योजनाओं को आप किसी परिजन की सलाह पर कोई बड़ा नुकसान आज उठा सकते हैं, इसलिए मामले में सावधानी बरतें। निजी मामलों में आपको सावधान रहना होगा। मित्रों के साथ आपको घूमने फिरने की योजना पर बना सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए आज परीक्षा में मन मुताबिक परिणाम मिलने से खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। बात करेंगे कुंभ राशि की तो आज का दिन आपके लिए सुख समृद्धि, मन प्रसन्न रहेगा और व्यापार में वृद्धि होगी। किसी मित्र के साथ किसी विवाद में ना पड़े, नहीं तो समस्या हो सकती है। अविवाहित जातकों के लिए जीवन में कोई खुशखबरी आ सकती है और साथ में लोगों का विश्वास बना रहे। परिवार के किसी सदस्य को नौकरी के लिए दूर जाना पड़ेगा और यदि आपने आज किसी से धन उधार मांगा है तो आज आपको बहुत आसानी से धन मिल जाएगा। और आज आप थोड़े से परेशान रहेंगे क्योंकि कार्य क्षेत्र में कुछ समस्या बनी हुई थी तो वो बेवजह की होगी। बात करेंगे आज की आखिरी राशि की यानी मीन राशि की, तो आज का दिन रक्त संबंधी रिश्तों में मजबूती लेकर आएगा। कुछ नए लोगों से मेलजोल बढ़ाने में कामयाब रहेंगे। जन कल्याण के कार्यों में आप अच्छा नाम कमाएंगे। सामाजिक आयोजनों में आप बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे और अपनी शान शौकत दिखावे में अत्यधिक धन व्यय मत कीजिए। आप कार्यक्षेत्र में अपनी बुद्धि और विवेक से काम लेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा और अपनी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने में सफल होंगे। ये था हमारा आज का दैनिक राशिफल। हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल से जुड़े रहें और सब्सक्राइब करें ताकि आपको दिन देश दुनिया की न्यूज और समाचार मिलते रहे। अब हमें दीजिए इजाजत, कल फिर आपसे इसी समय मुलाकात होगी। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.